नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कंचन भारद्वाज और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Jeevan Kosh. मशहूर टीवी एक्टर और बिग बॉस 13 के विनर siddharth shukla का निधन हो गया। 40 की उम्र में उनका कार्डियक अरेस्ट से निधन हुआ है। ओशीवारा शमशान घाट में उनका अंतिम संस्कार पूरे रीति रिवाज से किया गया। जैसा कि हम सब जानते हैं कि siddharth shukla अपनी फिटनेस के लिए कितने मशहूर और अपने फैंस के बीच में पॉपुलर थे। सिद्धार्थ फिटनेस फ्रीक थे, वो अपना वर्कआउट करने में कोई भी कोताही नहीं बरतते थे। सिद्धार्थ अपनी परफेक्ट मसल, परफेक्ट बॉडी के लिए भी मशहूर थे। अब उनकी मौत के बाद उनके Gym Trainer का एक बयान सामने आया है। उन्होंने बताया है कि सिद्धार्थ अपनी फिटनेस के लिए काफ़ी समय देते थे, लेकिन कुछ दिनों से उन्हें परेशानी हो रही थी। सिद्धार्थ के ट्रेनर सोनू ने एक इंटरव्यू में बताया कि आमतौर पर सिड 2 घंटे के लिए ही वर्कआउट करते थे, लेकिन बीच में रेस्ट करते करते वो जिम में कुल 3 से 4 घंटे बिताते थे। सोनू ने बताया कि सिद्धार्थ उनके लिए सिर्फ एक क्लाइंट ही नहीं थे, एक गहरे दोस्त और भाई की तरह थे। सिद्धार्थ अपने व्यायाम और मेडिटेशन को लेकर पर्टिकुलर siddharth shukla को डॉक्टर द्वारा अपने वर्कआउट टाइम को तबीयत खराब होने की वजह से कम करने की सलाह भी दी गई थी। दरअसल siddharth shukla रोजाना 3 घंटे व्यायाम किया करते थे, लेकिन सूत्रों की माने तो उनके डॉक्टर ने उन्हें अपने व्यायाम और कसरत के समय को घटाने के लिए कहा था और आराम से एक्सरसाइज करने की सलाह दी थी। siddharth shukla पिछले कुछ समय से अच्छा महसूस नहीं कर रहे थे, जिसकी वजह से उनके डॉक्टर ने उन्हें ये सलाह दी थी। siddharth shukla टेलीविज़न के न सिर्फ सबसे हैंडसम बल्कि सबसे फिट अभिनेताओं में से एक थे। वो अपनी रोज़ की एक्सरसाइज से किसी भी तरह का समझौता नहीं करते थे, लेकिन अभिनेता के ट्रेनर का कहना है कि सिद्धार्थ पिछले कुछ दिनों से अच्छा महसूस नहीं कर रहे थे। आपको बता दें, सिद्धार्थ की मौत पर कुछ डॉक्टर्स का कहना है कि सिद्धार्थ ने केवल अपनी फिजिकल फिटनेस और बॉडी पर ही काम किया और अत्यधिक वर्कआउट के चलते उन्होंने अपनी एनर्जी खो दी। इसके अलावा उनके दोस्तों के मुताबिक सिद्धार्थ का स्लीपिंग पैटर्न भी सही नहीं था। सोने की ऐसी अनियमितता दिल की सेहत के लिए काफ़ी खतरनाक हो सकती है। हम लोग अक्सर ये सोचते हैं कि छोटी उम्र में हार्ट अटैक नहीं आ सकता, लेकिन हम आपको सचेत कर दें कि उम्र को देखकर हार्ट अटैक नहीं आता। हार्ट अटैक किसी को भी हो सकता है। अगर आपका लाइफस्टाइल ठीक नहीं है, आपका सोने का पैटर्न सही नहीं है, या फिर आपका खान-पान सही नहीं है, आप जहां रह रहे हैं वहां पर प्रदूषण अत्यधिक है, तो आपको कई हार्ट इश्यूज हो सकते हैं। इसलिए अपने लाइफस्टाइल को लेकर किसी भी तरह की कोताही ना बरतें, अपने खाने पीने को लेकर किसी भी तरह की कोताही ना बरतें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही।